आज अरपण में जिस शायर का कलाम हम प्रिस्तुत कर रहे हैं वो शायर अपने शब्दों के रूप में आपके कानों से जरूर टकराया होगा गजल के इप्तिदाई शौक में मुप्तिला व्यक्ती ने भी घुलाम अली की गाई हुई गजल हंगामा है क्यू बरपा थोड़ी सी जो पीली है डाका तो नहीं डाला चोरी तो नहीं की है यकिनन सुनी होगी जी हाँ हम बात कर रहे हैं सयद अकवर हुसेन रिजबी की जो उर्फियाम में अकवर इलहावादी के नाम से जाने जाते हैं विद्रोही स्वभाब के अकवर इलावादी रूडी वादिता इवं धारमिक ढौंग के सक्त ख्लाफते उनके शेरों में जो तंज है वह आपको सोचने पर भी मजबूर करता है और गुदगुदा दाभी है वे शायर आतिश की परंपरा से आते हैं उनके उस्ताद वहीद आतिश के शागिर्द थे वह अदालत में छोटे मुलाजिम थे लेकिन अपनी काविलियत से सैशन जज़ बने उनके कुछ मजाईया शेर पहले प्रस्तुत कर रहा हूं मैं खानाय रिफॉर्म की चिकनी जमीन पर वाइस का खानदान भी आखिर फिसल गया कैसी नमाज बार म मैं नाचो जनाब शेख तुमको खवर नहीं जमाना बदल गया तिफल में बू आए क्या माबाप के अतवार की दूद तो डिब्बे का है तालीम है सरकार की कर दिया करजन ने जन मर्दों की सूरत देखिये आब रू चहरों की सब फैशन बना कर पहुंच ली बोला चपरा असी जो मैं पहुंचा बाउमीद सलाम फाकिय खाक आप भी साहब हवा खाने गए खुदा की राह में अव रेल चल गई अकवर जो जान देना हो अंजन से कट मरो एक दिन तंग इस दुनिया से दिल दौरे फलक में आ गया जिस जगा मैंने बनाया घर सडक में आ गया पुरानी रोशनी में और नई में फर्क है इतना उसे कश्टी नहीं मिलती इसे साहिल नहीं मिलता दिल में अब नूरे खुदा के दिन गए हड़ियों में फास फोरस देखिये बेपरदा नजर आई जो चंद बीवियां अकवर जमी में गैरते कौमी से गड़ गया पूछा जो उनसे आपका परदा कहां गया कहने लगी की अकल पे मर्दों के पड़ गया कौम के गम में डिनर खाते हैं हुकाम के साथ रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ तालीम का शोर ऐसा तहजीब का गुल इतना बरकत जो नहीं होती नियत की खराबी है जी हाँ इनी अकबर इलाबादी की गजल जिसका उन्वान है दुनिया में हूँ दुनिया का तलवगार नहीं हूँ बाजार से गुजरा हूँ खरीददार नहीं हूँ जिन्दा हूँ मगर जीस्त की लज़त नहीं बाकी हर चंद की हूँ होश में होशियार नहीं हूँ इस खानाए हस्त से गुजर जाऊंगा बेलोस ये जो अस्तितु का घर है इससे एक दिन बिना लांचन के गुजर जाऊंगा इस खानाए हस्त से गुजर जाऊंगा बेलोस साया हूँ फक्त नक्ष बेदीबार नहीं हूँ अब सुर्दा हूँ इवारत से दवा की नहीं हाजित अब सुर्दा हूँ इवारत से दवा की नहीं हाजित गम का मुझे ये जौफ है बीमार नहीं हूँ वो गुल हूँ, खिजाने जिसे बर्बाद किया है, उल्जूं किसी दामन से मैं वो खार नहीं हूँ यारव मुझे महफूज रख उस बुत के सितम से, मैं उसकी नायत का तलबगार नहीं हूँ अफसुर्दगी ओ जौफ की कुछ हद नहीं अकबर, काफिर के मुकाबिल मैं भी दीदार नहीं हूँ अब सुर्दगी और जौफ का मतलब होता है इस निराशा और क्षीनता की कोई हद नहीं है क्योंकि काफिर के मुकाबल नास्तिक जो है उसके मुकाबल मैं भी कोई ऐसा धर्म का पालन करने वाला नहीं हूँ अब सुर्दगी औ जौफ की कुछ खद नहीं अकबर खाफिर के मुकाबिल मैं भी दीदार नहीं धन्लवा